देखिए दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल को देखकर आए हैं कि लेबर कार्ड और Ration card से अब आपको जो है ayushman card आप बना सकते हैं। किस प्रकार से बनाएंगे? अगर आपने अभी तक फ्रेंड्स Ration card आपका है और लेबर कार्ड नहीं बनवाया तो लेबर कार्ड बनवा लीजिए, क्योंकि उससे आने वाले टाइम में आपका ayushman card बन जाएगा अगर आपके परिवार में किसी का नहीं बना हुआ है तो। तो देखिए हम आ जाते हैं अपनी ऑफिशियल वेबसाइट यानी सेतु पीएमजे पर, गवर्नमेंट की वेबसाइट है। सीएससी कनेक्ट हम यहाँ पर कर देंगे। करने के बाद में देखिए हमारे सामने ऑप्शन आ जाता है इंटीग्रेटेड सर्विस का, तो हम यहाँ पर इंटीग्रेटेड सर्विस पर क्लिक करेंगे और सर्च बाय आईडी पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए बिल्डिंग और अदर कंट्रीब्यूशन यानी कि बी ओ सी डब्ल्यू मतलब कि आपका होता है लेबर कार्ड। तो अब यहाँ पर आपको लेबर कार्ड की संख्या तो डालनी नहीं है, यहाँ पर डालनी है अपनी Ration card की संख्या। Ration card की संख्या से जो आपका दोनों ही चीज़ Ration card और जो वो होता है आपका लेबर कार्ड होता है वो आधार कार्ड से लिंक होता है, तो वो डिटेल जब भी पकड़ेगा या फिर यहाँ पर जब भी नाम शो होंगे जब आपका, आपका लेबर कार्ड बना हुआ होगा तो Ration card की संख्या से यहाँ पर डिटेल खुल जाएगी। तो यहाँ पर इस प्रकार से डिटेल आ गई थी, तो हमने भी यहाँ पर व्यू पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए उस पर्सन का आपको नाम दिख जाएगा, उसके हस्बैंड यानी गार्जियन का नाम दिख जाएगा, जो लेडीज़ या फीमेल है वो आ जाएगा। अब यहाँ पर same as A B O C W अगर आप करते हैं, नाम अगर आपका आधार कार्ड में वही है और सेम वही है, तो आप इस पर सेम एज पर क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको जन्मतिथि डालनी है अपना, यहाँ पर आप मोबाइल, मोबाइल नंबर देंगे और यहाँ पर फ्रेंड्स अपना पिन कोड देंगे जो कि आपका एड्रेस आप अपने अनुसार भर देंगे। और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इस प्रकार से आपको बताया जाएगा कि किस प्रकार से आप अपना एक लिस्ट में नाम न होते हुए भी आप अपना ayushman card बना सकते हैं, बनवा सकते हैं। अगर नहीं है आपका लिस्ट में नाम और आप ayushman card का लाभ लेना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आपको अपना लेबर कार्ड बनवा लेना है। हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं या अपनी एरिया में जिससे भी आप जनसेवा केंद्र इत्यादि से बनवा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने आधार नंबर डाल दिया है। अब अगर आधार कार्ड में मोबाइल नंबर है तो ओटीपी पर क्लिक कर देंगे, अदरवाइज़ आप फिंगर पर क्लिक करेंगे। आई राइस का भी ऑप्शन है और फेस का भी ऑप्शन है, तो हम यहाँ पर कस्टमर का डाटा लेंगे जो कि फिंगर कैप्चर करेंगे। तो इस प्रकार से फिंगर कैप्चर हम करेंगे। तब तक ये फिंगर कैप्चर होता है, आप चैनल को फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब आप बहुत अच्छे हैं, आप इतना तो कर ही सकते हैं। तो फ्रेंड्स इतना होने के बाद में देखिए अगर आपका एक बार में फिंगर नहीं आता तो आप फिर से फिंगर ले सकते हैं। मैं आपसे फिर से बता रहा हूँ, अगर आप ayushman card का लाभ लेना चाहते हैं और आपके पास Ration card पहले से ही है और आपका लिस्ट में नाम नहीं है ayushman card की, तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स अपना आपको क्या करना है, लेबर कार्ड बनवा लेना है और उस प्रकार से नाम आ जाएगा। देखिए फिंगर हमारा कैप्चर हो चुका है, डिटेल जो फोटो आ चुका है कस्टमर का। अब यहाँ पर देखिए आप सभी डिटेल मैच कर लेंगे, आप आध-, आधार कार्ड के अनुसार देखेंगे और केवाईसी में जो डिटेल आई है वो भी सेम है। तो यहाँ पर आप इस प्रकार से डिटेल चेक करेंगे। यहाँ पर ऑप्शन डिक्लेरेशन पर क्लिक करेंगे और पासपोर्ट साइज़ अगर फ़ोटो आप देना चाहते हैं दे सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ पर वो ऑप्शनल है। यहाँ पर आप कैप्चा फिल करेंगे। कैप्चा फिल करने के बाद में देखिए सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद में अब देखिए रेफरेंस आईडी यहाँ पर beneficiary has been successfully apply Ayushman card reference ID. तो जो रेफरेंस आईडी होती है ये आपकी लेबर कार्ड की संख्या होती है, क्योंकि इन दोनों को एक जगह कॉम्बिनेशन बनाकर गवर्नमेंट जो है लेबर जो मजदूर लोग हैं उनका ayushman card नया बनाने की अथॉरिटी दी जाइए जो जिनके लेबर कार्ड बने हुए हैं। तो आपका जब आप बनवा लेते हैं तो पाँच से छः महीने एक साल में आपका ayushman card के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं। अगर आपका Ration card भी बना हुआ है, लेबर कार्ड भी बना हुआ तो इस प्रकार से बन जाएंगे। अब फ्रेंड्स बात आती है कि आप इसे चेक कैसे करेंगे कि आपका अप्रूव हुआ या नहीं हुआ। तो देखिए यूज़र एक्टिविटी आ जाता है, ऑप्शन नीचे आ गया है, यहाँ पर आएंगे और जिस भी डेट में आपने किया है दस से पंद्रह दिन बाद चेक करेंगे तो आप यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए हमने यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर ली है। डेट सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर जिस डेट से डेट, डेट का डाटा आप देखना चाहते हैं, दो महीने का डाटा यहाँ पर शो कराता है एक साथ में। तो यहाँ पर हम सर्च पर क्लिक करेंगे। अब देखिए इतने सारे आपके सामने जो भी आपने किए होंगे वो आ जाते हैं। अब जो सा भी है अप्रूव हुआ होगा वो अप्रूव का ऑप्शन आ जाएगा। देखिए हमारा ये अप्रूव हो चुका है। और जो रिजेक्ट का है तो वो रिजेक्ट कर लिखा हुआ आ जाएगा। तो इस प्रकार से जिनका अप्रूव हो चुका है कस्टमर का आधार नंबर ही आप अब इसे हमें निकालना है तो आप इसे निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए ऊपर इसी में ऑप्शन मिल जाता है डाउनलोड ayushman card का। तो यहाँ पर डाउनलोड ayushman card पे आ जाएंगे देखिए, और यहाँ पर आता है डाउनलोड ayushman card, कस्टमर का आधार नंबर डाल। तो इस प्रकार से एक ayushman card आप नया बना सकते हैं जिनका लिस्ट में नाम नहीं है, लेबर कार्ड या ayushman card के थ्रू बना सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अगर पसंद आई हो तो।